Hello friends, welcome to my channel Saurabh Gyanear. मेरा नाम है डॉक्टर सौरभ दक्ष। आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर आया हूं। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है Fenak plus tablet. Fenak plus tablet के मैं use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी पर ज़रूर प्रेस करें, जिससे मैं कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यह टैबलेट आप पहले से यूज कर रहे हैं या यूज करना चाहते हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत बेहतरीन होने वाली है। आप ये समझ लो, टैबलेट लेना है या नहीं लेना है। इस टैबलेट को रैनबैक्सी कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इस टैबलेट की प्राइस सत्ताईस रुपये साठ पैसे में किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। इस टैबलेट की कंपोजिशन के बारे में बात करें, इस टैबलेट में डाइक्लोफिनेक सोडियम 50 एम जी और पैरासीटामॉल 325 एम जी होता है। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इस टैबलेट को किन किन कंडीशन में यूज किया जाता है। यदि किसी के सर में दर्द हो तो उसमें यूज किया जाता है। किसी को बदन दर्द हो तो उसमें यूज किया जा सकता है। किसी को बुखार हो तो उसमें यूज किया जा सकता है। किसी को चोट का दर्द हो तो उसमें यूज किया जा सकता है। किसी को कमर में दर्द है तो उसमें यूज किया जा सकता है और किसी को जोड़ों में दर्द है तो उसमें यूज किया जा सकता है। ये बहुत सारे काम करता है। दोस्तों, आइए जानते हैं इसके डोज के बारे में। यह 10 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं है। 10 साल से 15 साल के बच्चों को आधी आधी गोली सुबह शाम के हिसाब से और 15 साल के ऊपर के लिए एक गोली सुबह शाम डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। जब पेशेंट को बॉडी में ज़्यादा दर्द होता है तब डॉक्टर द्वारा पेशेंट को fenak plus tablet प्रिस्क्राइब किया जाता है। आइए जानते हैं इस टैबलेट को किन किन लोगों को यूज नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को दमे की शिकायत है वो इस टैबलेट को ना लें। जिन लोगों को किडनी या गुर्दा की प्रॉब्लम है तो भी इस टैबलेट का यूज ना करें। जिन पेशेंट को हार्ट की प्रॉब्लम है वो भी इस टैबलेट का प्रयोग ना करें। दोस्तों, आपको कोई भी दवा यूज करने से पहले उसका साइड इफ़ेक्ट पता होना चाहिए। तो आइए जानते हैं इस टैबलेट के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट उल्टी होना, चक्कर आना, लाल चकत्ते पड़ना, दस्त होना, पेट में दर्द होना, ये इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट हैं। दोस्तों, कोई भी दवा का यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। किसी भी दवा का सेल्फ मेडिकेशन ना करें। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।